नमस्कार आप सभी का रोजगार समचार में स्वागत है आज हम जिन टॉप फाइब वेकंसिस के बारे में बात करेंगे उनके नाम है Bank of Baroda, B.O.B, Central Coalfields Limited, Central Bank of India, Oil India Limited, Home Guard Department, Rajasthan शुरू करने से पहले आपको बता दे कि इन टॉप फाइब जॉब वेकंसिस में हम उन सभी जॉब की बारे में बताने जा रहे हैं जिसके लिए देश के किसे भी राज के कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं तो आएए जानते हैं इन टॉप फाइब वेकंसिस को एक एक करके सबसे पहले हम बात करेंगे Bank of Baroda, B.O.B के बारे में पत का नाम है Senior Relationship Manager, E.Wealth Relationship Manager टोटल नमबर आफ वेकंसिस की बात करें तो कुल मिलाकर पदों की संख्या 376 है शक्षने की योग्यता की बात करें तो शक्षने की योग्यता बैचलर डिगरी किसी भी इस्ट्री में डेर से दो साल experience के साथ मांगी गई है तो वहीं अगर उम्र सीवा की बात की जाए तो मिनिमम एज से 23 साल है E.Wealth Relationship के लिए तो वहीं आविदन शुल्क लग रहे है जबकि SC, ST और PH के लिए 100 रिपे आविदन शुल्क लग रहे है अगर हम अंतिन तिति की बात करें तो फॉर्म भरने की लास्ट डेट 9 दसंबर 2020 है आधिकारी की वेबसाइट की बात करें तो आधिकारी की वेबसाइट www.bankofbaroda.in अब हम बात करेंगे दूसरे नंबर पर सेंटरल कोलफिल्ट लिमिटेड जारखन के बारे में पद का नाम है इलेक्टरिशियन, फिटर, मसिनिस्ट, टर्नर, प्लमबर, एकांटेंट और इसके अलावे ट्रेड अपरेंटिस से जुरे अनिपद टोटल नंबर आफ वेकेंसिस की बात करें तो कुल मिलाकर पाथ 149 वेकेंसिस खाली है श्रक्षरिक योगता की बात करें तो दसवी पास, बारवी पास, आईटी आई डिगरी जो है रिलिवन डिसिप्लिन में होना जरूरी है और इसके साथ ही बीकॉम, पीजी या फिर फाइनस, पी-म-क-वी-वाई, होल्डर फॉर अकाउंटेंट उसके लिए है उम्र सीमा की बात करें तो कैंडिडेट की उम्र सीमा 18 से 30 साल के बीच होनी चाहिए इसके साथ ही कुछ एज डिलक्सेशन जो है वो डूल के हिसाब से दी जाएगी वहीं आविदन शुन की बात करें तो इसमें किसी भी तरह की कोई भी फीन नहीं लग रही है लास्ट डेट की बात करें तो फॉर्म भरने की अंतिम तारिक पास दिसंबर 2020 है वहीं आधिकारे की वेबसाइट की बात करें तो यह apprenticeshipindia.org है अब हम बात करेंगे oil india limited की बारे में पत का नाम है diploma apprentice grade 7 टूटल नमबर अब vacances की बात करें तो यहां कुल मिलाकर 146 पदों के लिए भरती हो रही है श्रक्षन की योगिता की बात करें तो तीन साल की डिपलोमा engineering में चाहिए वहीं उम्रसीमा की बात करें तो minimum age 18 साल है वही maximum age जो है वो 30 से 35 साल के बीच है आवेदन शुल्क की बात करें तो जेनरल और OBC के लिए 200 रुपे आवेदन शुल्क निरधारत की गए है वही बाकियों के लिए किसी भी तरह के आवेदन शुल्क नहीं लग रहे है अब हम बात करेंगे Central Bank of India के दौरा निकाली गए डिक्तियों के बारे में पद का नाम है अलग-अलग streams के लिए specialist officers के लिए total number of vacances के बात करें तो कुल मिलाकर 115 vacances खाली है वही शेक्सनिक योगता की बात करें तो इसमें PhD, CA, PG, BA, BTEC, PG, MBA ये सबी जो है वो relevant discipline में होना आफशक है उम्रसीमा की बात करें तो minimum 26 साल उम्रसीमा निर्धारित की गई है तो वही अधिक्तम 50 साल अलग-अलग पोश्ट के लिए निर्धारित की गई है वही आविदन शुर्ग की बात करें तो बाकियों के लिए GST के साथ 850 रुपे आविदन शुर्ग देने पड़ेंगे लेकिन बस SCST स्टूडेंट के लिए GST के साथ 175 रुपे निर्धारित की गई है अंतिम तारिक की बात करें तो फॉर्म भर्नी की अंतिम तारिक 17 दिसमबर 2020 है तो यहाँ INB.Centralbank.net.inflashhashtaghas है अब हम बात करेंगे होम गार्ड डिपार्टमेंट डाजस्थान की दोरा निकाली गए डिक्तियों के बारे में पत का नाम है Constable, Constable Byguler and Drumman, Constable Driver टोटल नंबर अफ वेकंसल की बात करें तो यहाँ कुल मिला कर 135 है मैं श्राक्षन की योगता की बात करें तो इसमें Class 8 Exam Pass या फिर Ex-Service Man का होना ज़रूरी है इसके साथ ही LMV, HMV, Driving License, तीन साल के Experience के साथ होना ज़रूरी है तो वही उम्रसीमा की बात करें तो नियूंतम उम्रसीमा 20 साल है अधिक्तम उम्रसीमा फीमेल कैंडिडेट के लिए 30 साल निर्धारित की गई है तो वही मेल कैंडिडेट के लिए अधिक्तम उम्रसीमा 25 साल निर्धारित की गई है अंतिम तारीक की बात करें तो उम्मिद्वार 15 दिसंबर 2020 तक अपना फॉर्म भर सकते हैं वैं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो यह home.radistan.gov.in फ्लैस home guards है तो आज के रोजगार समचार में इतना ही तब तक के लिए इजाज़त देख नमस्कार